jai sri ram दोस्तों, कैसे आप सब? स्वागत है फिर से मैं इस नए वीडियो में। तो अभी हम खड़े हुए हैं ayodhya के cricket stadium ग्राउंड में और पीछे आप देख सकते हैं, अब आपको थोड़ा सा अपडेट दिख रहा होगा। दिखाते हैं आपको बैक कैमरे से क्या चीज़ अभी कैसे कितना बन चुका है। टाइम एंड डेट की बात करते हैं तो आज है इकतीस मार्च, बिल्कुल ही लेटेस्ट अपडेट आपको दिखाने चल रहे हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, अभी जो है यहाँ तक घास ये लगाई गई है और <laughs> इतना तो आप जानते ही हैं कि ये बाउंड्री होती है और काफ़ी ज़्यादा बड़ा है ये वाला ग्राउंड। अच्छे से मैच वगैरह हो जाएगा भविष्य में होता है तो। देख सकते हैं कुछ ऐसा अभी मौके पे सारी चीज़ें इधर के साइड अपडेट है। पिच जो है बीच में है, अभी चलते हैं उसको दिखाने की आपको कोशिश करते हैं, जो कि यहाँ पे <laughs> कई लोग मना करते हैं फ़ोटो वीडियो मत खींचिए। घास देख सकते हैं कैसी लगी हुई है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने में लग रही है। तो हमें लगा आपको थोड़ा सा अपडेट देना चाहिए, ये क्या चीज़ कैसे यहाँ पे ये सब लगा हुआ है। अब ये सब उन्हीं लोग जाने क्या है कैसे है। पानी का पूरा अंदर जो है कनेक्शन वगैरह सब कुछ किया गया है। कई सारे मतलब है यहाँ पे अंदर आने के, एक इधर एक उधर, कई सारे मतलब हैं। देखिए यहाँ से पूरा आप व्यू एक बार देख लीजिए। आइए चलते हैं थोड़ा सा ऊपर, कहीं से चढ़ते हैं तो आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ सब ऊपर आप देख सकते हैं जो कि निर्माण कार्य चल रहे हैं। सबसे ऊंचा पॉइंट इधर ही था और अभी देख सकते हैं इस पॉइंट पे आ गए हैं। जो सामने ठीक दिख रहा है उधर से फ्रंट है, काफ़ी ऊंचाई पे है यार। रुकिए इधर से चलते हैं ऊपर सामने वाले पे, तो ऊपर से आपको व्यू समझ में आएगा कैसा है। ये खुला हुआ है, देखते हैं इसमें क्या है। ये देखिए पूरा पाइप का कनेक्शन वाटर का है ताकि छिड़काव हर जगह बराबर की जा सके। देखिए दोस्तों कितने हाइट पे आ गए। यहाँ से ये सब बिल्कुल नए वर्क किए गए हैं। और ऊपर चलते हैं थोड़ा सा। हाँ, हालत खराब हो गई इतने ऊपर आते आते। ये देखिए इधर से एक गेट और है, दूर दूर तक आप देख सकते हैं। आप देखिए यहाँ से क्या व्यू आ रहा है, एकदम बेहतरीन, शानदार, जोरदार। जिस पे मैं खड़ा हूँ ये बिल्कुल ही लेटेस्ट में बना हुआ है। तो दोस्तों इसमें जो है स्टेडियम के अंदर आने के लिए पूरे पांच एंट्रेंस है।
घास बहुत ही अच्छी लग रही, पूरे के पूरे आप देख सकते हैं वर्कर जो है लग चुके हैं, एकदम सुबह ही सुबह करीब नौ बज रहे हैं। तो ऐसा है बिल्कुल ये cricket स्टेडियम का लेटेस्ट अपडेट। अभी कई सारे काम होने बाकी हैं जो कि धीरे धीरे जो है ये अपना आकार ले रहा है। बीच में देख सकते हैं ये पिच है, तो ये जो पिच होती है शायद ये नॉर्थ और साउथ ही डायरेक्शन में होती है, ऐसा मतलब मुझे पिछली बार आया था तो कुछ लोगों ने, इसके इंजीनियरों ने बताया था कि नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में इसकी पिच होती है। दोस्तों चलते हैं थोड़ा सा पिच को पास से आपको दिखाते हैं। यह है पिच वाला एरिया, बिल्कुल मिडिल पॉइंट पे, बिल्कुल ऐसा जो कि बनाया जा रहा है। चलिए चलते हैं बाहर। बिल्कुल ये लेटेस्ट अपडेट था इकतीस मार्च का। तो दोस्तों इधर से है ये एंट्रेंस। अभी हमने आपको सारी चीज़ें अंदर की दिखाई, क्या चीज़ कैसे है। इसमें कई सारी स्पोर्ट एक्टिविटी होती है, उधर के साइड बैडमिंटन कोर्ट, हॉकी और तैराकी, फुटबॉल, कई सारी चीज़ें हैं। बट आप लोगों को जैसे कि <laughs> इंटरेस्ट cricket में है तो हमने इसको आपको दिखाया। बहुत ही जल्दी जो है, आ, जल्दी क्या अब एक साल तो लगेंगे ही, बहुत ही ज़बरदस्त ये बन के निकलेगा। मैच वगैरह सारी चीज़ें होंगी। जैसे कि कोई सीनियर आता है तो वो बताता है हाँ इसमें मैच होगा, इसमें मैच कराया जाएगा। और एक चीज़ पता चला है, सभी पिचों में आ, कलकत्ता में एक पिच है, उससे भी अच्छी यहाँ की ये वाली पिच रहेगी, ऐसा मतलब दावा है। और भगवान करे कि ऐसा ही हो हमारे ayodhya में, और <laughs> मैच देखने का सौभाग्य प्राप्त जल्दी ही होगा। बस प्रभु श्री राम जी का आशीर्वाद हमारे ayodhya पे बना रहे। और दोस्तों स्टेडियम की कैपेसिटी करीब जो है चौंतीस हज़ार दर्शकों की होने वाली है, ऐसा है, मोटा मोटी कुछ हिसाब किताब होगा, बट चौंतीस हज़ार के आसपास लगभग ये रहेगा। तो कई सारी चीज़ें हैं, ऐसे ही मैं अपडेट्स जो है ayodhya के चीज़ों के बारे में, ayodhya के रीडेवलपमेंट के बारे में देता रहता हूँ। और दोस्तों ये स्टेडियम जो है ayodhya शहर से मात्र एक से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पे ये है, बहुत ही नज़दीक, वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट से बिल्कुल ही पास में है, ayodhya टू प्रयागराज वाले मार्ग पे है। तो दोस्तों ऐसा था ये cricket स्टेडियम का बिल्कुल ही लेटेस्ट अपडेट। फिर मिलते हैं आपको किसी और वीडियो के साथ, किसी और नए अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए jai sri ram, ध्यान रखिएगा अपना।